MIT App Inventor में ChatGPT-based ChatBot की ऐप बनाना सीखते हैं। दिवाली के बारे में हिंदी में बताएँ। इस ऐप में आप ChatGPT से कोई भी क्वेश्चन पूछेंगे और ये ऐप ChatGPT के एपीआई को कॉल करके उसका आंसर आपको दिखा देगी। ये क्वेश्चन आंसर्स आप हिंदी, इंग्लिश या किसी भी और लैंग्वेज में कर सकते हैं। For example, give some sample questions with answers about logical reasoning. By the way, ChatGPT को आप एज अ पर्सनल ट्यूटर कैसे यूज़ कर सकते हैं, ये मैंने अपने एक और वीडियो में समझाया है। ChatGPT आधारित चैटबॉट ऐप बनाना स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। App inventor dot M I T dot E D U website में जाके हम कह रहे हैं क्रिएट ऐप्स, और यहाँ पर फिर हम एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं। तो मैं प्रोजेक्ट में जाके कह रहा हूँ स्टार्ट न्यू प्रोजेक्ट, और हम यहाँ पे इसको कोई नाम दे सकते हैं चैटबॉट। मैं इसका टाइटल दे रहा हूँ चैटबॉट। पहले हम एक बहुत सिंपल ऐप बनाते हैं। तो इसके लिए हम यूज़र को एक टेक्स्ट बॉक्स देंगे जहाँ यूज़र अपना क्वेश्चन जो है वो एंटर करेगा। उसके बाद एक बटन होगा जो यूज़र क्लिक करेगा to submit the question to call the ChatGPT API, और उसके बाद ChatGPT जो भी रिस्पॉन्स देगा हम उसको एक और टेक्स्ट बॉक्स में यहाँ डिस्प्ले करेंगे। तो ये करने के लिए मैं यूज़र इंटरफेस में जाके यहाँ से text box drag and drop कर रहा हूँ और मैं इसकी हाइट कह रहा हूँ हंड्रेड एंड फिफ्टी पिक्सल्स और इसकी विड्थ मैं कह रहा हूँ फिल पेरेंट, और हिंट फॉर टेक्स्ट बॉक्स में मैं यहाँ लिख रहा हूँ इनपुट योर क्वेश्चन। इसका फॉन्ट साइज़ मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि पढ़ने में आसान रहे। फिर हमारे को यहाँ पर इसके बाद एक बटन चाहिए, तो मैं यूज़र इंटरफेस में जाके एक यहाँ बटन ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। इस बटन का इंटरफेस हम इम्प्रूव कर सकते हैं। फिर मैं एक और टेक्स्ट बॉक्स यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ और इसकी हाइट मैं कह रहा हूँ फिल पेरेंट और इसकी विड्थ भी मैं कह रहा हूँ फिल पेरेंट। अगर आपको App Inventor के ये बेसिक फीचर्स नहीं समझ में आते हैं तो आप मेरी App Inventor की जो प्लेलिस्ट है उसमें पहले जो वीडियोस हैं उनको देख सकते हैं। यहाँ हम चाहते हैं कि अगर यूज़र लंबा क्वेश्चन टाइप करे तो वो अपने आप यहाँ पे फिट हो जाए, तो इसके लिए मैं यहाँ पे मल्टी लाइन जो है इसको क्लिक कर रहा हूँ। एंड सिमिलरली जो हमारा टेक्स्ट बॉक्स टू है उसमें भी जो ChatGPT रिस्पॉन्स जहाँ पर हम लिखेंगे उसको भी मैं मल्टी लाइन को उसको मैं चेक बॉक्स को टिक कर रहा हूँ। तो ये हमारा सिंपल इंटरफेस है। हम ये स्क्रीन वन में जाके इसका नाम चेंज कर सकते हैं।
तो ये हमारा यूज़र इंटरफेस तैयार हो गया है। तो हम इसमें लॉजिक हमारा क्या है कि जो यूज़र है वो अपना क्वेश्चन यहाँ टाइप करेगा और ये जो भी क्वेश्चन होगा इसको हम ChatGPT को सबमिट कर देंगे और फिर ChatGPT से जो भी रिस्पॉन्स आएगी उसको हम इस टेक्स्ट बॉक्स में डिस्प्ले कर देंगे। तो इसके बाद हमारे को ChatGPT का कंपोनेंट यहाँ लाना है। इसके लिए मैं यहाँ एक्सपेरिमेंटल में जाके यहाँ से ये चैटबॉट को ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहा हूँ। नोटिफिकेशन कह रही है कि this is an experimental feature which may change, तो मैं यहाँ कह रहा हूँ okay. Non visible component chatbot यहाँ ऐड हो गया है। नेक्स्ट हमारे को इस चैटबॉट की एपीआई की चाहिए। तो एपीआई की के लिए हमारे को ChatGPT की वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, open A I dot com, और यहाँ पर आप अगर ऑलरेडी रजिस्टर्ड नहीं हो तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। और यहाँ ये दो ऑप्शन है कि ChatGPT लॉन्च करना है कि एपीआई, तो मैं कह रहा हूँ एपीआई। और इस इंटरफेस में फिर मैं यहाँ टॉप लेफ्ट में ChatGPT के लोगो को क्लिक करके यहाँ एपीआई की इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ हमारे को एक नई सीक्रेट की जनरेट करनी है, इसका आप कोई भी नाम दे सकते हो। जो एपीआई की जनरेट हुई है इसको आपको कॉपी करके कहीं सेव कर लेना चाहिए। मैं इसको कॉपी करके वापस अपने App Inventor में जाके यहाँ ये एपीआई की यहाँ पे डाल रहा हूँ। यहाँ पे वेरियस मॉडल्स आप कॉल कर सकते हो, पर अभी हम बेसिक उसमें सब कुछ डिफ़ॉल्ट्स छोड़ रहे हैं, इंक्लूडिंग सिस्टम का टोकन। तो अब हमारा इंटरफेस जो है ये तैयार हो गया है। हम इसको, हमें इसकी प्रोग्रामिंग करनी है। तो मैं यहाँ ब्लॉक्स में जाके हम कह रहे हैं कि जब यूज़र बटन वन क्लिक करेगा तब हम चाहते हैं कि जो भी यूज़र ने जो टेक्स्ट बॉक्स में इनपुट किया है वो हम ChatGPT को सबमिट कर दें। तो मैं यहाँ ChatGPT में जाके यहाँ कह रहा हूँ कि कॉल ChatGPT, और क्या क्वेश्चन सबमिट करना है, जो भी हमने यूज़र ने यहाँ जो टेक्स्ट बॉक्स वन में, ये टेक्स्ट बॉक्स वन में जो भी इनपुट किया है इसको सबमिट करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे कह रहे हैं कि टेक्स्ट बॉक्स वन में जो भी यूज़र ने टेक्स्ट डाला है वो that becomes the question for chat for ChatGPT. तो इसको हम सबमिट कर रहे हैं और उसके बाद हम कह रहे हैं कि जब हमारे को चैटबॉट की रिस्पॉन्स मिलेगी तो उसको हमें डिस्प्ले करना है, और कहाँ डिस्प्ले करना है, हमें उसको डिस्प्ले करना है इस टेक्स्ट बॉक्स टू में। तो यहाँ पर हम कह रहे हैं कि set the text box two not background colour, the text to, और यहाँ से मैं कह रहा हूँ get the response text. So जो हमारी बेयर बोन्स बेसिक लॉजिक जो है वो इतना ही है ऐप का, और हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। और ये जो है ये ऐप आपकी आप दोनों एंड्रॉयड या आईओएस दोनों डिवाइसेस में चला सकते हैं। मैं अभी एंड्रॉयड में टेस्ट कर रहा हूँ। मैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन में एमआईटी की कंपेनियन ऐप जो है इसको लॉन्च कर रहा हूँ और फिर ये क्यूआर कोड को स्कैन कर रहा हूँ। तो अब ये ऐप मेरे मोबाइल फ़ोन पर चल रही है। तो यहाँ पे हम अपना क्वेश्चन जो है ये टाइप करते हैं। तो क्वेश्चन में कह रहा हूँ कि in 50 words tell me about the planet Jupiter, और फिर हम इसे सबमिट कर रहे हैं। तो ये अब ChatGPT की रिस्पॉन्स है explaining in 50 words some information about the planet Jupiter. तो बेसिक ऐप इतनी है और ChatGPT से आप हिंदी में भी आ, सवाल जवाब कर सकते हैं। तो मैं यहाँ हिंदी में पूछ रहा हूँ सवाल कि हिंदी में भारत की राजधानी दिल्ली के बारे में बताएं, और फिर मैं ये अपना क्वेश्चन जो है ये सबमिट कर रहा हूँ ChatGPT को। तो यहाँ पर हम अपनी ऐप में कोई नोटिफायर डाल सकते हैं, क्योंकि अभी यूज़र को समझ में नहीं आ रहा है कि सबमिट हो गया है बटन, बट यूज़र को नहीं पता है कि सबमिट हो गया है, तो आ, हम यहाँ नोटिफायर डाल देंगे। पर यहाँ पर अब हमारे को ChatGPT Hindi में बता रहा है कि दिल्ली भारत की राष्ट्रीय राजधानी है और उत्तर भारत में स्थित है इत्यादि। तो जो बेसिक चैटबॉट की ऐप है वो बस इतनी ही है। यहाँ पर हम एक नोटिफायर डाल सकते हैं। तो मैं डिज़ाइनर में जाके यहाँ यूज़र इंटरफेस में जाके नोटिफायर को कॉल कर रहा हूँ और फिर मैं नोटिफायर को हम यहाँ प्रोग्राम कर रहे हैं। तो मैं नोटिफायर में कह रहा हूँ कि मैं यहाँ से ये प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ जिसमें हम कह रहे हैं कि शो प्रोग्रेस डायलॉग बॉक्स। तो while the response from ChatGPT is coming हम ये एक प्रोग्रेस डायलॉग बॉक्स यहाँ दिखाएंगे और यहाँ टेक्स्ट में जाके मैं एक एम्प्टी स्ट्रिंग ला रहा हूँ और हम यहाँ कह रहे हैं maybe something like please wait, और मे जो भी आप यूज़र को बताना चाहते हैं getting response from ChatGPT। और फिर जब आ जाएगा तो हम नोटिफायर को डिसमिस करना चाहते हैं, तो हम कह रहे हैं कि जब आंसर आ जाए तो नोटिफायर को डिसमिस कर दो। तो एक तो ये फीचर है, और दूसरा है कि हम यहाँ पर जाकर एक स्पीच टू टेक्स्ट जो है वो भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ से स्पीच रिकग्निशन का ब्लॉक ला रहा हूँ। तो स्पीच रिकग्निशन यूज़ करने के लिए हमारे को यूज़र को बताना पड़ेगा कि उसको बोलना है कुछ। तो इसके लिए फिर हम मे बी एक और बटन को यहाँ ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ कह रहा हूँ कि आस्क योर क्वेश्चन, और फिर हम इसका हम केवल हिंट बदल रहे हैं क्योंकि इनपुट, ये इनपुट नहीं है। तो हम यहाँ पे मे बी सिंपली कह सकते हैं कि you asked, और यहाँ पर हम जो भी यूज़र ने बोला होगा उसका जो टेक्स्ट वर्जन है उसको हम यहाँ डिस्प्ले कर देंगे। तो अब मैं वापस ब्लॉक्स में जाके कह रहा हूँ when button two is clicked, और हम यहाँ पर स्पीच रिकग्निशन में जाके कह रहे हैं call speech recognizer and get the text. Next हम कह रहे हैं स्पीच रिकग्नाइज़र में जाके कि आफ्टर गेटिंग टेक्स्ट, कि जब यूज़र बोलेगा उसका स्पीच टू टेक्स्ट कन्वर्जन हो जाएगा तब क्या करना है। तो तब हम कह रहे हैं कि यहाँ जो हमारा ये जो हमारा टेक्स्ट बॉक्स वन है वहाँ पर उसको डिस्प्ले कर देना। तो हम यहाँ पर फिर हम कह रहे हैं टेक्स्ट बॉक्स वन में जाके set the text one text two and जो भी जो हमारा स्पीच रिकग्निशन का रिज़ल्ट है वो। तो ये जो लॉजिक है इसको एक बार समझ लेते हैं और फिर हम इसको ट्राई करके देख सकते हैं कि हम क्या कह रहे हैं कि जब यूज़र यहाँ पर button two ask your question ये वाला बटन जो है इसको क्लिक करेगा तो स्पीच रिकग्निशन जो है वो कॉल होगी, और फिर जब स्पीच रिकग्निशन का रिज़ल्ट मिल जाएगा तो उसको जो हमारा ये प्रोग्राम है उसको यहाँ टेक्स्ट बॉक्स वन में डिस्प्ले कर देगा। और जब वो डिस्प्ले हो जाएगा, और जब वो डिस्प्ले होगा तो एक्चुअली यूज़र उसको एडिट करना चाहे तो एडिट भी कर सकता है। मान लो स्पीच रिकग्निशन में कोई प्रॉब्लम आ गई है तो उसको एडिट किया जा सकता है। और उसके बाद जब यूज़र बटन वन दबाएगा तब वो जो क्वेश्चन है वो हमारे ChatGPT की ए पी आई को कॉल करेगा और वो क्वेश्चन सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद नोटिफायर आ जाएगा, और जब एक बार ChatGPT की रिस्पॉन्स वापस आ जाएगी तो नोटिफायर जो है वो डिसमिस हो जाएगा, और जो टेक्स्ट बॉक्स टू है वहाँ पर जो रिज़ल्ट है वो आ, वो वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। तो इसको हम एक बार टेस्ट करके देखते हैं। तो ये हमारा यूज़र इंटरफेस है। हम यहाँ पर ये बटन दबाएंगे तो हम अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। Tell me about Newton's laws of motion.
तो ये जो टेक्स्ट कन्वर्जन है ये यहाँ आ गया है, tell me about Newton's laws of motion. और अगर हम यहाँ चाहें तो इसको एडिट कर सकते हैं, पर ये अभी क्वेश्चन ठीक है तो मैं यहाँ पे इसको सबमिट कर रहा हूँ। और अब हमारा जो नोटिफायर है वो कॉल हो गया है और ये जो क्वेश्चन है ये ChatGPT को सबमिट हो रहा है और जो ChatGPT से रिस्पॉन्स आएगी वो फिर यहाँ पर डिस्प्ले होगी। तो ये ChatGPT की रिस्पॉन्स है, Newton's laws of motion are three fundamental principles, और ये पूरा आंसर यहाँ पर आ गया है। हमारी जो ऐप है वो एकदम ठीक काम कर रही है। तो I hope आप App Inventor में ये ChatGPT based chatbot app बनाना ट्राई करेंगे।